आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज बात करेंगे खरपतवार एक औषधि। आप देख रहे हैं erigeron_canadensis, conyza canadensis या fleabane, fleabane के नाम से वर्ल्ड में इस प्लांट को जाना जाता है। मित्रों, देखने में तो ये साधारण है लेकिन गुणों में विशिष्ट है। asteraceae कुल का ये प्लांट है और इन्फ्लोरेसेंस आने से पहले इसको हम औषधीय गुणों के लिए उपयोग में कर सकते हैं। इन्फ्लोरेसेंस आने के बाद कई बार हाइपर एलर्जिक रिएक्शन कॉज हो जाती है या कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस कॉज कर सकता है। मित्रों, इन्फ्लोरेसेंस का मतलब होता है इसमें फ्लावरिंग का आना। वाइटिश फ्लावर इसमें आ जाते हैं, उसी को हम इन्फ्लोरेसेंस कहते हैं, क्योंकि फूल आने के बाद इसमें पोलन ग्रेन्स के कारण एलर्जिक रिएक्शंस होने की संभावना हाइपर सेंसिटिव जो लोग सेंसिटिव होते हैं उनमें हो जाती है। स्किन में एलर्जी भी हो जाती है। तो ऐसी समस्याएँ कुछ लोगों में होती हैं, सभी में नहीं होती हैं। लेकिन इसका जो समस्त प्लांट आप देख रहे हैं, क्योंकि ये एनुअल प्लांट है और सीड के माध्यम से इसका propagation हो जाता है और ये खरपतवार भी है, लेकिन अब ये अगर हो गया है और आप इसको जानते हैं, आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो हम इसको औषधीय गुणों के लिए क्यों ना उपयोग में लाएं। मित्रों, पूरे प्लांट का एसेंशियल ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है और वो एसेंशियल ऑयल स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए रामबाण औषधि का कार्य करता है। granuloma_annulare करके एक स्किन की डिसीज़ होती है जिसमें स्किन के ऊपर ग्रोथ हो जाती है, डेवलपमेंट हो जाती है, इरिटेशन होती है, रैशेज हो जाते हैं, रेडनेस डेवलप हो जाती है। इस तरह की जो समस्याएँ है उसका वो आसानी से दूर करता है। मित्रों, इसकी कोमल पत्तियों का डिकॉक्शन अगर आप सेवन करते हैं तो hepatitis की समस्या को दूर करता है, जिसके अंदर लीवर के अंदर स्वेलिंग हो जाती है। आप कोमल पत्तियां तीन से चार ले लीजिए, उसका डिकॉक्शन बना लीजिए, काढ़ा बना लीजिए और शहद के साथ उसका सेवन कीजिए, hepatitis की समस्या को दूर करता है। इन्हीं पत्तियों को लेकर अगर आप सरसों के तेल में डालकर धीमी आंच पे पकाएंगे तो कान में जो इन्फ्लामेशन हो जाती है, कान में जो इन्फेक्शन हो जाता है, बैक्टीरियल, माइक्रोबियल या फंगल किसी भी कारण से, उसको दूर करता है। साइंटिफिक भाषा में हम उसको otitis_media कहते हैं, उसमें ये विशेष गुणकारी होता है। अगर डायरिया या dysentery की समस्या है तो इन्हीं कोमल पत्र का डिकॉक्शन बनाकर आप सेवन करा दीजिए, आसानी से डायरिया dysentery दूर हो जाती है। पेट में कीड़े की समस्या है तो समस्त प्लांट के पंचांग का डिकॉक्शन बनाकर सेवन करा दीजिए, वो भी दूर हो जाता है। और अगर urinogenital_disorders हैं, उस केस में भी आप पूरे प्लांट का डिकॉक्शन बनाकर सेवन करा दीजिए, विशेष गुणकारी होता है। आसानी से विभिन्न प्रकार की समस्याओं को ये दूर करता है। कंजंक्टिवाइटिस की समस्या हो, आंखों में रेडनेस आ गई हो, आंखें दुख रही हों, कोमल पत्तों का काढ़ा बनाकर आंखों को उससे धो देना चाहिए। कंजंक्टिवाइटिस की समस्या भी दूर हो जाती है। मित्रों, मूल प्रकृति इस प्लांट की पित्त को शमन करने वाली होती है और पित्त के शमन करने के बाद यह पित्त के कारण होने वाले बुखार को भी दूर करता है और बार-बार जो बुखार होने की जो समस्या होती है पित्त के अग्रावेशन के कारण, पित्त के बढ़ने के कारण, उसको ये दूर करता है। इस मौसम में अप्रैल से लेकर मई जून तक सहजता से आपको देखने को मिलेगा, लेकिन औषधीय गुणों की जानकारी के अभाव में आप उसको यूज़ नहीं कर पाते हैं, तो आप उसको अब यूज़ कर सकते हैं। इसके जो एलिलोकेमिकल इफ़ेक्ट्स हैं वो अन्य क्रॉप्स पे पड़ते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें ईमेल के माध्यम से या टेलीफोनिक कम्युनिकेशन कर सकते हैं। मित्रों, कई बार boils की समस्या हो जाती है, फोड़े हो जाते हैं और वो उसका कारण बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, पस भी पड़ जाती है, तो आप इसके पत्तों को पीसकर उसमें घाव में भर दीजिए। Boils की समस्या या फोड़े की समस्या आसानी से दूर हो जाती है, पस निकल जाती है और फोड़ा धीरे-धीरे बैठ जाता है, फोड़ा आसानी से ठीक हो जाता है। मित्रों, इस प्लांट की जो ग्रोथ है, एक तो ये खरपतवार है, दूसरा इसकी जो ग्रोथ है बड़ी फास्ट होती है। कॉमन भाषा में हम लोग इसको घोड़ा घास भी कहते हैं, horseweed भी कहते हैं, बटरवीड भी कहते हैं। आप इसको अच्छे से देख लीजिए, जानकारी को ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि नित्य आने वाले प्लांट का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। इन्हीं बातों के साथ आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।